Hi friends, I am Vihaan. आज मैं आपको कौवे और लोमड़ी की कहानी सुनाया हूँ। तो let's go. बहुत पहले की बात है, वहाँ एक बड़ा सा जंगल रहता है। उस जंगल में एक कौवा और एक चालाक लोमड़ी रहता है। तो कौवे को बहुत भूख लगती है, तो उसे एक जंगल में रोटी का टुकड़ा मिलता है। तो उसे वो अपने चोंच में फंसा के कौवा बोलता है, फिर मुझे एक शांति जगह ढूंढ लेना चाहिए। तो उसे एक पेड़ दिखता है, वहाँ एक चारों ओर शांति रहती है। तो उस पेड़ में वह बैठ जाता है। तो वहाँ वहाँ उस पेड़ के नीचे एक चालाक लोमड़ी रहता है। वो वो जब पेड़ के ऊपर देखता है तो तो उसके मुंह में पानी आ जाता है, क्योंकि उसके उसके कौवा के मुंह में तो रोटी रहता है। तो उसको अपने मुंह में लाने के लिए वो आइडिया सोचता है। तो उसको एक आइडिया आ जाता है। तो तो कौवा लोमड़ी बोलता है कि कौवे जी, कौवे जी, आपकी आवाज़ तो पूरा जंगल में मशहूर है, है। मैं आपका गाना सुनने आया हूँ। तो कौवे उस, उसके तरफ नहीं देखती है। तो तो फिर से वो लोमड़ी बोलता है, मैं आपका प्लीज़ गाना सुनने आया हूँ, प्लीज़ आपका गाना मुझे सुना दो। तो वो जे, जैसी ही वो आ बोलती है तो उसके मुंह से रोटी नीचे आ जाता है। तो उससे उसको वो तो उसको वो लोमड़ी उसको खा के अपना भूख मिटा लेता है। तो लो अरे कौवा बोलता है कि अरे वो मेरा रोटी था, तुम उसे क्यों खा लिए? तो वो लोमड़ी बोलता है, अरे चुप कर बेसुरी आवाज, मैं तो तुझे उल्लू बना रहा था कि तेरे रोटी मेरे मुंह में आ जाए। तो कौवा नाराज होके पेड़ में रोटी है। तो इस कहानी से हमें ये सीखा कि हमें भी किसी के बातों में नहीं आना चाहिए। बाय फ्रेंड्स, मैं आपको दूसरे वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।